Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो सीरीज़ में हम सीखने वाले हैं Programming of 8086। जो बच्चे इंजीनियरिंग के सेकंड ईयर में हैं उनके सिलेबस में एक सब्जेक्ट रहता है 8086 microprocessor. उस सिलेबस में दो पार्ट सीखना होता है, एक है आर्किटेक्चर ऑफ 8086, दूसरा है Programming of 8086। जब भी हम Programming सीखेंगे तब हमें 8086 के इंस्ट्रक्शंस पता होने चाहिए। वो इंस्ट्रक्शंस इस्तेमाल करके हमें program को एग्जीक्यूट करना होता है। Program को एग्जीक्यूट करने के लिए अलग-अलग टूल्स अवेलेबल है, जैसे कि TASM है, बाद में मैज़म है, then emu 8086 है, कुछ ऑनलाइन टूल्स भी अवेलेबल है। इस वीडियो सीरीज़ में हम TASM को यूज़ करने वाले हैं। TASM को यूज़ करते समय हमें एम एस डॉस का एनवायरनमेंट क्रिएट करना होता है और वो क्रिएट करने के लिए हमें एक अलग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होता है जिसका नाम है DOSBox। अगर हम emu 8086 यूज़ कर रहे हैं तब हमें सिर्फ emu 8086 को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा और सिर्फ by using GUI we have to run the code. जब TASM या मैज़म यूज़ करेंगे तब हमें अलग-अलग कमांड्स देने पड़ते हैं और program को रन करना होता है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है TASM और मैज़म को यूज़ करना as compare to emu 8086। इस वीडियो सीरीज़ में हम सीखने वाले हैं debugging of program by using TASM। So सबसे पहले देखेंगे कि TASM या DOSBox को कैसे इंस्टॉल करना है और बाद में हम Programming सीखने वाले हैं।
तो TASM से अगर कोई मुझे program को रन करना है तो मेरे पास होना चाहिए एम एस डॉस का इन्वायरमेंट। वो एम एस डॉस का इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा DOSBox। तो चलिए देखेंगे कि DOSBox को कैसे इंस्टॉल करना है और TASM folder को कैसे डाउनलोड करना है।
तो डेस्कटॉप पे मैंने एक फोल्डर बनाया है जिसका नाम है microprocessor 8086। यहाँ मैं अपने फाइल्स को डाउनलोड करके रखने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं जाऊँगा TASM का फोल्डर डाउनलोड करने के लिए इस लिंक पे। ये लिंक आपको दिया है डिस्क्रिप्शन में। इस लिंक को मैंने कॉपी किया है और पेस्ट किया है ब्राउज़र में। पेस्ट करने के बाद वो इस तरह विंडो खुल जाएगा। हमें TASM पे क्लिक करना है और उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करना है। अब ये मुझे पूछ रहा है सेव कहाँ करना है, तो मैंने डेस्कटॉप में, अ, microprocessor 8086 नाम का जो फोल्डर बनाया है उसका पाथ दिया है और यहाँ मेरा फोल्डर सेव होने वाला है। मैं उस फोल्डर पे जाऊँगा और उसको एक्सट्रैक्ट करने वाला हूँ। Click on extract to, then say okay. तो हमारा ये फोल्डर एक्सट्रैक्ट हो चुका है। उसके अंदर ये TASM नाम का फोल्डर है, उसके अंदर 25 फाइल्स सेव्ड है। तो मैं बैक जाऊंगा और ये TASM नाम का जो फोल्डर है इसके अंदर 25 फाइल्स है, इस फोल्डर को मैं कॉपी करूंगा और सी ड्राइव पे पेस्ट करूंगा। उसके बाद मैं जाऊंगा DOSBox को इंस्टॉल करने के लिए। तो ये लिंक आपको दिया है डिस्क्रिप्शन में, उसको आपको कॉपी करना है और ब्राउज़र में पेस्ट करना है।
और वहाँ से हमें डाउनलोड करना है DOSBox. ये मुझे पूछ रहा है कहाँ सेव करना है, तो मैंने सेम पाथ दिया है, सेव करो। उसके बाद मैं वापस जाऊंगा उसी फोल्डर में और यहाँ मैं राइट क्लिक करके उसको इंस्टॉल करने वाला हूँ। यहाँ यस दबाओ, बाद में आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे, नेक्स्ट और इंस्टॉल भी। उसके बाद ये हमारा DOSBox इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ फोल्डर को और मेरे ब्राउज़र को भी क्लोज कर रहा हूँ। अभी मैं ओपन करूँगा DOSBox. तो ये हमारे डेस्कटॉप पे आइकॉन बन चुका है, उसके ऊपर मुझे सिर्फ डबल क्लिक करना है। याद रखो जो TASM नाम का फोल्डर है वो ऑलरेडी सी ड्राइव में स्टोर हो चुका है, उसका पाथ मुझे देना पड़ता है। तो मैं जाऊंगा DOSBox में और टाइप करूंगा mount C space C colon slash TASM. उसका मतलब ये सी कोलन स्लैश TASM जो पाथ है उसको मैं अभी सी ऐसा रेफर करने वाला हूँ। उसके बाद एंटर दबाओ, बाद में सी कोलन एंटर, बाद में आपको टाइप करना है एडिट ताकि आप अपना प्रोग्राम लिख सकें। तो मैं यहाँ एक छोटा सा प्रोग्राम लिखने वाला हूँ जहाँ मैं दो नंबर का एडिशन करने वाला हूँ और मैं ऐसे एज्यूम कर रहा हूँ कि मेरा जो डेटा है वो डेटा सेगमेंट में स्टोर है। इस विंडो में मैंने छोटा सा प्रोग्राम लिखा है जहाँ मैंने दो नंबर x एंड y इनको स्टोर किया है डेटा सेगमेंट में और उस दो वेरिएबल्स को या दो नंबर्स को मैं लेके आ रहा हूँ A L and B L register में। उसके बाद उसका मैं जस्ट एडिशन करने वाला हूँ। उस प्रोग्राम को मुझे सेव करना है तो go to the file then click on save as. उसको मैं नाम दे रहा हूँ, मैं नाम दे रहा हूँ ऐड और उसका एक्सटेंशन होना चाहिए डॉट ए एस एम। तो ऐड नाम का फाइल है जिसका एक्सटेंशन डॉट ए एस एम है, तो मैंने उसको सेव करना है तो ओके दबाऊंगा। उसके बाद मुझे अल्ट एफ टाइप करके एग्जिट करना है। उसके बाद मुझे कमांड देना है TASM, बाद में फाइल का नाम add dot A S M, enter. अगर कोई एरर है तो इधर मुझे एरर बताएगा, right now in this program there is no error. उसके बाद मुझे टाइप करना है T link space file name dot O B J, keep in mind extension is dot O B J. उसके बाद चार बार आपको एंटर दबाना है एंड बाद में आपको टाइप करना है T D space फ़ाइल का नाम that is add dot E X E. उसके बाद एंटर दबाना है तो एक नया विंडो खुलेगा, तो हमें प्रेस करना है ओके। जो भी प्रोग्राम हमने लिखा था वो यहाँ आ रहा है। मुझे स्टेप बाय स्टेप या सिंगल क्लिक में सभी प्रोग्राम मैं एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। अगर मुझे स्टेप बाय स्टेप, उसका मतलब एक स्टेप में एक लाइन अगर एग्जीक्यूट करना है तो मुझे अल्ट आर दबा के ट्रेस इनटू पे क्लिक करके एक लाइन को एग्जीक्यूट करना है। So alt R trace into, इस तरह जब मेरा लाइन एग्जीक्यूट हो रहा है तब उसका एग्जीक्यूशन मैं देख सकता हूँ राइट हैंड साइड वाले पार्ट में। तो इस तरह मेरा प्रोग्राम पूरा रन हो चुका है। अगर आपने नोटिस किया होगा तो आपको दो नंबर का एडिशन ज़ीरो भी ऐसा मिल रहा है एल रजिस्टर में। तो ये हमारा एग्जीक्यूशन पूरा हो चुका है। तो अल्ट एफ टाइप करो और क्विट करो। तो इस तरह हमने प्रोग्राम रन किया है TASM के अंदर।